राधे राधे बच्चों, आप सभी का आज के इस लेक्चर में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे coastal geomorphology के बारे में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, समुद्र तटवर्ती जो क्षेत्र होते हैं वहां की स्थलाकृतियों पर प्रभाव किसका पड़ता है? इन सभी तत्वों का पड़ता है, ठीक है। समुद्री लहरें, धाराएं, ज्वारीय तरंग और सुनामी, ठीक है। थोड़ा समझते हैं इनके विषय में। देखिए, समुद्र की सतह के ऊपर जब पवनें चलती हैं तो पवनों के घर्षण के कारण समुद्र के ऊपर की सतह एक तरंगनुमा आधार का निर्माण करने लगती है, ठीक है। और इसी तरंगनुमा आधार को कहा जाता है लहर, ठीक है। इस लहर में क्या होता है? एक होता है शीट्स, जिसे कहते हैं क्रेस्ट शीट्स, और दूसरा होता है गर्थ, जिसे कहते हैं ट्रो, ठीक है। एक होता है क्रेस्ट और एक होता है ट्रो, और दो क्रेस्ट के बीच की दूरी कहलाती है वेवलेंथ, मतलब लहर की लंबाई। और क्रेस्ट और ट्रो के बीच जो वर्टिकल दूरी होती है वो कहलाती है लहर की ऊंचाई, हाइट, ठीक है। और जब समुद्र का जल इसी रूप में आगे प्रवाहित होता है तो उसे कहते हैं समुद्री लहर, ठीक है। आपको बस इतना समझना है। दूसरा इसमें धाराएं। देखिए, जो महासागरीय जल है वो भी नदी की भांति निरंतर एक दिशा में आगे बढ़ता रहता है, ठीक है। तो एक निश्चित दिशा में आगे बढ़ती हुई जलराशि को क्या कहा जाता है? धाराएं कहा जाता है। आपने सुना होगा जैसे प्रशांत महासागर की धाराएं, अंध महासागर की धाराएं, ठीक है ना, जैसे विश्वोत्तरी की धाराएं हो गया, ठीक है, कनारी की धारा हो गया, लैब्राडोर की धारा हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार धाराओं में क्या होता है, महासागरीय जलराशि एक निश्चित दिशा में आगे बढ़ती है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें ज्वारीय तरंग। देखिए, चंद्रमा की आकर्षण शक्ति के कारण समुद्र का पानी जब ऊपर की ओर बढ़ता है तो इसे कहते हैं ज्वार, ठीक है। नीचे जाता है तो उसे कहते हैं भाटा, ठीक है। तो समुद्र का पानी कभी स्थिर है ही नहीं। नेक्स्ट है इसमें सुनामी। सुनामी क्या होती है? सुनामी भी एक प्रकार की लहर ही है, ठीक है, लेकिन ये लहर किससे निर्मित होती है? ये होती है भूकंप के द्वारा निर्मित होती है। समुद्र में जब भूकंप आते हैं, ठीक है, तो इन भूकंप के कारण जो ऊंची ऊंची लहरें तटों पर पहुंचती हैं, ठीक है, तो इन ऊंची ऊंची लहरों को ही सुनामी कहा जाता है। ओवरऑल जो ये चारों चीजें आपको बताई गई हैं, ये सभी क्या करती हैं? स्थलाकृतियों पर प्रभाव डालती हैं, ठीक है। और इसमें से सबसे ज्यादा जो प्रभाव होता है वो समुद्री लहरों का होता है। तो समुद्री लहर भी एक प्रमुख भू आकृतिक कारक के रूप में अपरदन, परिवहन और निक्षेपण का कार्य करती है। तो आइए थोड़ा सा समझते हैं कि अपरदन किस प्रकार से करती है। सबसे पहला है जलगति क्रिया, हाइड्रोलिक एक्शन। देखिए, समुद्र की लहरें जब तट से टकराती हैं तो उनमें अपार शक्ति होती है और वो ऊर्जा तट पर स्थित चट्टानों को तोड़ देती है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं हाइड्रोलिक एक्शन, ठीक है। अब घर्षण में लहरों के द्वारा जो कंकड़ पत्थर लाए जाते हैं वो तट की चट्टानों पर जैसे टकराते हैं तो वो तट की चट्टानों को तोड़ देते हैं, अपघर्षण, एब्रेजन, ठीक है। सन्निघर्षण में क्या होता है, जो चट्टानें टूट जाती हैं या जो कंकड़ पत्थर लहरों के साथ चलते हैं, ये आपस में टकराकर चूर्ण रूप में बदल जाते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस सन्निकर्षण है। और घुलन क्रिया है सॉल्यूशन। यदि तट पर कोई ऐसी चट्टान है जो पानी के साथ आसानी से रिएक्ट कर सकती है, ठीक है, जैसे चूना पत्थर हो गया, चौक हो गया, ठीक है, डोलोमाइट हो गया, डोलोमाइट, या फिर जिप्सम की चट्टानें हैं, ठीक है। तो यदि इस प्रकार की कोई चट्टानें हैं जो रासायनिक अभिक्रिया कर सकती हैं पानी के साथ, तो वो पानी के साथ आसानी से घुल जाती हैं, ठीक है। इन चीजों पर ज्यादा फोकस इसलिए नहीं किया गया क्योंकि पिछले सभी वीडियोस में इन सब पर चर्चा की गई है। समुद्री लहरों के द्वारा परिवहन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि समुद्र में सिर्फ लहरें ही नहीं चलती हैं बल्कि धाराएं भी उत्पन्न होती हैं, और धाराओं के द्वारा भी अपरदित पदार्थ एक जगह से दूसरी जगह आसानी से मूव हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन बेसिकली जो अपरदित पदार्थ है, जो कंकड़ पत्थर है, वो तट पर ही या तो तट से दूर बिखेर दिए जाते हैं या फिर वो तट की ओर बिखेर दिए जाते हैं, ठीक है। निक्षेपण का कार्य बेसिकली समुद्री तटों पर ही होता है, या तो तट से दूर पदार्थों का निक्षेपण किया जाता है या फिर तट की ओर पदार्थों का निक्षेपण किया जाता है। तो इस प्रकार समुद्री लहरें अपरदन, परिवहन और निक्षेपण का कार्य करती हैं, ठीक है। तो आइए फटाफट से जानते हैं कि इनके द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थलाकृतियां कौन-कौन सी हैं। सबसे पहला इसमें तटीय क्लिफ, Coastal Cliff. देखिए क्लिफ फीचर कैसा होता है? क्लिफ फीचर होता है जिस पहाड़ी का ढाल बिल्कुल लंबवत होता है, ये फीचर कहलाता है क्लिफ, ठीक है ना। और समुद्र किनारों पर इस तरीके के क्लिफ बहुत आसानी से देखने को मिलते हैं। इसके पीछे रीजन क्या है? समुद्री लहरें जब तट से टकराती हैं तो तट से टकराने के कारण पर्वतों के आधार पर ये लहरें हाइड्रोलिक प्रेशर से अपरदन का कार्य करती हैं और इसके कारण इन चट्टानों का आधार निरंतर अपरदित होता रहता है, ठीक है। निरंतर अपरदित होते रहने से क्या होता है, ये पहाड़ी क्लिफनुमा आकार में बदल जाती है, ठीक है। आप इस चित्र में देख सकते हैं कि समुद्री लहरों के निरंतर अपरदन के कारण चट्टानों के आधार पर खांच का निर्माण होता है या दांत का निर्माण होता है, इसे इंग्लिश में नॉच कहा जाता है, ठीक है। इस नॉच के कारण जो पहाड़ी का ऊपरी सिरा है वो एक क्लिफ का रूप ले लेता है, ठीक है। यानी कि अगर पहाड़ी का स्वरूप कैसा भी हो तो उसके आधार पर निरंतर नॉच के निर्माण के कारण एक समय ऐसा आता है कि पहाड़ी का ऊपरी सिरा क्लिफ का रूप ले लेता है। इसीलिए समुद्र किनारों पर अक्सर क्लिफ पाए जाते हैं। तो ये है तटीय क्लिफ, ठीक है, और ये बनती है अपरदन के फलस्वरूप। नेक्स्ट है इसमें तटीय कंदरा और उससे संबंधित रूप। देखिए समुद्र किनारों की चट्टानों में अगर क्रैक्स पाए जाते हैं, ठीक है, तो समुद्री लहरें जब अपरदन करती हैं, जब समुद्री लहरें आती हैं तो इन क्रैक्स के सहारे वो आसानी से इन चट्टानों को क्या करती हैं, तोड़ने लगती हैं, ठीक है, और इन क्रैक्स को बड़ा करती जाती हैं।
धीरे धीरे एक समय के बाद ये पूरा क्षेत्र अपरदित हो जाता है, ठीक है। आप इसे ऐसा समझिए कि अगर किसी समुद्र तटवर्ती चट्टान पर समुद्री लहरें निरंतर अपरदन कर रही हैं तो यहाँ पर जो मौजूद क्रैक्स हैं, ठीक है, एक टाइम के बाद ये क्रैक्स पूरी तरीके से अपरदित हो जाते हैं और वहां पर एक कंदरा या गुफा का निर्माण हो जाता है। तो समुद्र किनारे इस प्रकार की तटीय कंदराएं भी पाई जाती हैं, ठीक है। आप इस चित्र में देख सकते हैं कि यहाँ पर तटीय कंदराओं का निर्माण हो रहा है, ठीक है। सबसे ऊपर वाले चित्र में तटीय कंदराओं का निर्माण हो रहा है। तो जो क्रैक्स हैं वो धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं, होल बन जाते हैं, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। लेकिन कई बार क्या होता है, इस कंदरा के ऊपरी भाग पर एक होल हो जाता है, ठीक है, वहां पर भी अगर कोई कमजोर भाग होगा तो वो टूट जाता है, ठीक है। तो समुद्री लहरों के दबाव से इस होल के कारण हवा बाहर निकलती है, कि बहुत प्रेशर से बाहर निकलती है और कई बार वो हवा सीटी की आवाज करते हुए बाहर आती है, बहुत प्रेशर से हवा बाहर आती है। जब जब समुद्री लहरें इस कंदरा से टकराती हैं तो इस कंदरा से हवा का प्रेशर इस छेद से बाहर निकलता है, सीटी की आवाज करते हुए बाहर निकलता है और इस प्रकार के छेद को कहा जाता है प्राकृतिक चिमनी या वात छिद्र, ठीक है, Blow Holes. तो कंदरा की छत पर जो छेद होता है उस छेद से हवा बाहर निकलती है, इसे ही प्राकृतिक चिमनी या वात छिद्र कहते हैं। लेकिन जब कभी इस कंदरा की छत टूटकर नीचे गिर जाती है तो सक्रिय या छोटी छोटी खाड़ियों का निर्माण भी हो जाता है, ठीक है, और इन्हें कहा जाता है निवेशिका, ठीक है। इसमें क्या होता है कि कंदरा की जो छत है वो टूट जाती है और टूटने के कारण, मतलब समुद्री लहरें जब यहाँ प्रवेश कर रही हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर ऊपर पहले इसकी छत रही होगी और ये छत जब टूट जाती है तो ये एक छोटी सी खाड़ी का निर्माण कर लेता है। यहाँ पर समुद्री जल आ जाता है, एक छोटी सी खाड़ी बन जाती है, तो इन खाड़ियों को निवेशिका कहा जाता है। स्कॉटलैंड में इस प्रकार की खाड़ियों को जियो भी कहा जाता है, ठीक है, ये कई बार एग्जाम्स में भी पूछा जाता है। स्कॉटलैंड में इस प्रकार की खाड़ियों को जियो कहते हैं। नेक्स्ट इसमें बनता है प्राकृतिक मेहराब, ठीक है। देखो ये कंदरा है, ठीक है, और समुद्री लहर के निरंतर अपरदन के कारण ये हिस्सा पूरा क्या हो जाता है, आर पार हो जाता है और इस प्रकार वहां पर एक क्या बन जाता है, एक आर्च बन जाता है, मतलब एक पुल बन जाता है। समुद्री लहरें आसानी से इसके आर पार जाती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार की आकृति को प्राकृतिक मेहराब कहते हैं, Natural Arch. आप इसे एक पुल भी समझ सकते हैं, ठीक है, एक पुल कि यहाँ से समुद्र का पानी आसानी से आर पार चला जाता है, ठीक है, तो इसे प्राकृतिक मेहराब कहते हैं। लेकिन जब कभी इसके ऊपर की छत भी अगर टूट जाए इसके ऊपर की छत भी अगर टूट जाए तो तब बनता है स्टैक। स्पीक में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कभी क्या रहा होगा, Natural Arch रहा होगा, ठीक है, प्राकृतिक मेहराब। और ये जो छत जब टूट जाती है तो समुद्र तल के ओर वाला जो ये चट्टानी भूभाग है जो खड़ा रहता है उसे कहा जाता है स्टैक। तो इस प्रकार कंदराओं से संबंधित अनेक प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण होता है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें लघु निवेशिका या कोव। देखिए लघु निवेशिका का अर्थ होता है खाड़ी नुमा क्षेत्र, ठीक है, खाड़ी नुमा क्षेत्र जिसमें समुद्र का जल भरा रहता है और ये स्थल भाग है, ठीक है, तीन ओर से स्थल भाग है और एक ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। इसका निर्माण होता कैसे है? जब समुद्र के किनारे कठोर और मुलायम चट्टानों के संस्तर पाए जाते हैं, ठीक है, ये मुलायम चट्टानों के संस्तर है और ये कठोर चट्टानों के संस्तर है, और समुद्री लहरें जब इनसे टकराती हैं तो कठोर चट्टानों के क्रैक्स के सहारे वो पीछे की चट्टानों तक पहुंच जाते हैं और पीछे की मुलायम चट्टानों को अत्यधिक मात्रा में अपरदित करते हैं, ठीक है, बहुत अत्यधिक मात्रा में अपरदित करते हैं। कठोर चट्टान का अपरदन कम हो पाता है, ठीक है, लेकिन पीछे की कोमल चट्टान अत्यधिक मात्रा में अपरदित हो जाती है। तो इस प्रकार की छोटी छोटी खाड़ियों का निर्माण होता है, ठीक है, जिनमें भरा होता है समुद्री जल राशि। और ये छोटी छोटी खाड़ियां बहुत ही सुरक्षित प्राकृतिक बंदरगाह के रूप में विकसित हो जाती हैं, ठीक है। तो ये है लघु निवेशिका। नेक्स्ट है इसमें तरंग घर्षित बेदी, वेव कट प्लेटफॉर्म। देखो अभी तक हमने जाना कि समुद्र किनारे जो स्थलाकृति है, समुद्र की लहरें निरंतर उसके आधार पर क्या करती हैं, कटाव करती रहती हैं। आधार पर कटाव करने के कारण क्या होता है, उसके ऊपर का हिस्सा पहले क्लिफ में कन्वर्ट होता है और धीरे धीरे अगर आधार ज्यादा ही कट गया तो ये क्लिफ भी नीचे गिरना शुरू होगा, और जब ये नीचे गिरना शुरू होगा तो क्लिफ भी पीछे हटता चला जाएगा, ठीक है। तो अब इस कंडीशंस में क्लिफ क्या होता है, निरंतर पीछे हटता जाता है। तो समुद्री लहरें फिर इसके आधार पर कटाव करती जाती हैं और फिर इस क्लिफ को नीचे गिराती जाती हैं, नीचे गिराती जाती हैं। तो इसके कारण क्या होता है, इस चट्टान के आगे एक ऊबड़ खाबड़ लगभग समतल मैदान का निर्माण होता जाता है, ठीक है। तो इस क्लिफ के सामने तटीय भाग पर जल के अंदर एक मैदान का निर्माण हो जाता है। जल के अंदर it means कि समुद्री लहरें निरंतर इस क्षेत्र को क्या करती हैं, जलमग्न कर देती हैं, ठीक है। तो जल के अंदर क्या होता है, एक लगभग समतल मैदान का निर्माण हो जाता है और ये होता है अपरदन के कारण। तो इस मैदान को कहा जाता है तरंग घर्षित मैदान, वेव कट प्लेन या तरंग घर्षित बेदी या प्लेटफॉर्म, ठीक है। आप इस पिक में देख सकते हैं कि प्रारंभिक सतह कहाँ दिखाई गई है, ये डैश डैश के माध्यम से दिखाई गई है। मतलब शुरुआत में जो चट्टान रही होगी वो यहाँ पर रही होगी, लेकिन निरंतर अपरदन के कारण ये चट्टान क्या हो गई, नीचे ध्वस्त हो गई, ठीक है। और धीरे धीरे ये पूरी चट्टान देखिए, ये पूरी चट्टान इस तरीके से थी और धीरे धीरे इसके आधार पर जब नोच का निर्माण हुआ तो क्लिफ धीरे धीरे पीछे हटने लगा और पीछे हट हट के वर्तमान समय में क्लिफ की स्थिति यहाँ पर है और अब यहाँ पर खांच का निर्माण है। तो इस प्रकार देखिए एक लगभग एक समतल मैदान का निर्माण होता है जिसे कहते हैं तरंग घर्षित मैदान। अब बात करते हैं निक्षेप जनित स्थलाकृतियों की। इसमें सबसे पहला है बीच, जिसे हिंदी में पुलिन कहा जाता है। देखिए समुद्र किनारे बीच आप सभी ने देखे होंगे, ठीक है। तो ये बीच का निर्माण होता कैसा है, जैसा कि अभी बताया कि समुद्र किनारे क्या उत्पन्न होते हैं, ज्वार और भाटा, ठीक है। ज्वार के समय समुद्र की जलराशि अपने उच्चतम स्तर पर होती है और भाटा के समय वो निम्नतम स्तर पर होती है, ठीक है। तो उस पुलिन का निर्माण उच्च ज्वार और निम्न ज्वार तल के बीच वाले क्षेत्र पर ही होता है, ठीक है। ये पुलिन बेसिकली क्या है, समुद्री लहरों के द्वारा जितना भी पदार्थ परिवहित किया जा रहा है, जो परिवहन किया जा रहा है, ठीक है, उसमें चाहे कंकड़ पत्थर हो, रेत के कण हो या कोई भी मलबा हो, ठीक है, इन सारे पदार्थों को उच्च ज्वार और निम्न ज्वार के बीच में जो स्थान है उस पर निक्षेपित किया जाता है, ठीक है, और जिसे हम क्या कहते हैं, बीच कहते हैं। जनरली इसमें मैक्सिमम रेत के कण ही ज्यादा मात्रा में होते हैं, ठीक है, लेकिन उसमें कंकड़ पत्थर, समुद्री जीवों के अवशेष भी उसमें मौजूद होते हैं। तो इस स्थलाकृति को कहते हैं बीच। दूसरा इसमें रोधिका तथा रोध, बार्स एंड बैरियर्स। देखिए समुद्री तरंगों के निक्षेपण से जब रेत के कटक का निर्माण होता है, ठीक है, मतलब जब किसी रिजनुमा आकृति का निर्माण होता है, जैसे मरुस्थल में सैंड ड्यून्स बनते हैं ना, तो यहाँ पे रिज अगर कोई बन जाती है, कटक का निर्माण होता है, तो इस कटक को रोधिका या रोध कहते हैं, ठीक है। इन दोनों में थोड़ा मामूली सा डिफरेंस है। रोधिका क्या होती है, हर वक्त जलमग्न रहती है, ठीक है, या फिर अगर उच्च ज्वार के समय तो वो निश्चित रूप से जलमग्न हो जाती है, ठीक है। तो मतलब अगर जो भी ये रेत की जो कटक है वो क्या होगी, जलमग्न हो जाएगी, या तो हमेशा जलमग्न रहती है या फिर उच्च ज्वार के समय तो वो हमेशा जलमग्न हो जाती है। कौन, रोधिका। लेकिन जो रोध है वो एक ऐसा कटक है जो बहुत ऊंचाई पर बनता है, ठीक है, या बना होता है, और अब वर्तमान समय में समुद्र का जल उसे जलमग्न नहीं कर पाता, ठीक है। तो जो ऊंचे कटक होते हैं जो जलमग्न नहीं हो पाते वो रोध कहलाते हैं, और जो जलमग्न कटक है वो रोधिका कहलाते हैं। मामूली सा डिफरेंस है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें अपतट रोधिका। देखिए जब किसी रोधिका का निर्माण तट से थोड़ा दूर, तट के समानांतर होता है, ठीक है, तो उस रोधिका को कहते हैं अपतट रोधिका, ठीक है। सिंपल है, मतलब तट से समानांतर लेकिन तट से थोड़ा दूर, वो तट को टच नहीं करती है, तो उसे अपतट रोधिका कहते हैं। इस पिक में आप देखिए अपतट रोधिका, ठीक है, तट से थोड़ा दूर है और तट के समानांतर है, तो इसे कहते हैं अपतट रोधिका। नेक्स्ट है इसमें स्पिट। देखिए जब सागरीय मलबे का निक्षेप इस प्रकार से होता है कि वो रोधिका के रूप में जल की ओर निकला हुआ होता है, ठीक है, मतलब ये रोधिका के निक्षेप, ये रोधिका है, ठीक है, रेत का निक्षेप है, ठीक है, ये रेत का एक रिज है, ठीक है, लेकिन ये क्या होता है, जल की ओर निकला होता है। अपतट रोधिका में क्या था, वो तट के समानांतर था, मतलब इसमें जो रोधिकाएं थी वो तट के समानांतर थी, वो टच नहीं थी। लेकिन स्पिट में रोधिका का एक हिस्सा मुख्य भूमि से टच होता है, ठीक है, तो इस प्रकार की रोधिका को या रिज को स्पिट कहा जाता है, ठीक है। आप इस चित्र में भी देख सकते हैं स्पिट, इसका एक हिस्सा मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ है और दूसरा हिस्सा समुद्र की ओर निकला हुआ है, तो इस प्रकार की आकृति को या रोधिका को स्पिट कहते हैं। नेक्स्ट है इसमें हुक, बहुत ही सिंपल है, जो जो स्पिट था वही स्पिट जब समुद्री लहरों के द्वारा घूमने लगता है, ठीक है, तो एक हुक जैसी आकृति का निर्माण करता है, तो उसे हुक कहते हैं। स्पिट का एक ट्रांसफॉर्म है, ट्रांसफॉर्मेशन है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें लूप या छल्ला, ये भी हुक का ही एक ट्रांसफॉर्मेशन है। जब हुक बहुत अधिक घूम जाते हैं और वापस मुख्य स्थल भाग की ओर मुड़ जाते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार की आकृति को लूप कहते हैं। छल्ला, छल्ला होता है ना, जैसे पूरा गोल होता, सर्कल होता, तो उस प्रकार की आकृति लूप कहलाती है। सब ये रोधिकाई हैं, ठीक है, बालू के निक्षेप ही हैं। इस चित्र में देख लीजिए आप, यहाँ पर एक लूप की कंडीशंस को दिखाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें संयोजक रोधिका। अगर कोई मुख्य भूमि के दोनों तटों को, दोनों शीर्षों को आपस में जो रोधिकाएं जोड़ती हैं, ठीक है, तो वो रोधिका कहलाती है संयोजक रोधिका, ठीक है। तो बीच का ये हिस्सा लैगून कहलाता है, ठीक है, जो खारे पानी की जो झील होती है लैगून, तो ये रोधिका कहलाती है संयोजक रोधिका। लेकिन इसमें एक थोड़ा डिफरेंट टर्म भी मौजूद है। अगर कोई रोधिका किसी मुख्य भूमि के दो शीर्ष स्थलों को मिला रही है तो वो है संयोजक रोधिका, ठीक है। लेकिन अगर कोई रोधिका मुख्य भूमि को किसी द्वीप से कनेक्ट करती है तो उस रोधिका को कहा जाता है टोम्बोलो। क्या कहा जाता है? टोम्बोलो। ये कई बार एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। आप इस पिक में देख सकते हैं टोम्बोलो की कंडीशंस क्या है, ठीक है, एक द्वीप है और मुख्य भूमि है, तो उसको जो रोधिका आपस में कनेक्ट करती है वो है रोधिका, ठीक है, टोम्बोलो। तो ये था आज का लेक्चर जिसमें आपने जाना coastal geomorphology के बारे में। मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वर्क हार्ड बट जॉयफुली।